हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों ने बिजली गिरने के बारे में या फिर मैं कहूँ लाइटनिंग स्ट्राइक के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। जब भी किसी भी चीज़ पर बिजली गिरती है तो उसको वो तहस नहस कर देती है, यानी कि बिजली की मार से बचना तकरीबन नामुमकिन होता है किसी भी इंसान के लिए, किसी भी जानवर के लिए। और अगर वो किसी भी पेड़ या अन्य किसी भी चीज़ पर बिजली गिरती है तो उसका पूरी तरह से सर्वनाश कर देती है, उस चीज़ को ख़त्म भी कर देती है। लेकिन अगर मैं आपसे ये कहूँ कि कोई आदमी उस बिजली की मार से भी बच जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा कितनी बार बिजली गिरने पर बच सकता है, तो आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे दो या तीन बार। जी नहीं, मैं आज आपको ऐसे आदमी के बारे में बताने वाला हूँ जिसके ऊपर पूरी सात बार लाइटनिंग स्ट्राइक हुई है। जी हाँ, उसके ऊपर सात बार बिजली गिरी है, फिर भी उसको कुछ भी नहीं हुआ, यानी कि वो आदमी अभी भी ज़िंदा है और बिल्कुल अच्छा भला है। और इसी कारण उन्हें आयरन रोड या फिर द ह्यूमन लाइटनिंग रोड भी कहा जाता है। उस आदमी का नाम है मिस्टर रॉय सुलिवन। सबसे पहली बार उनके ऊपर बिजली 1942 के समय गिरी थी, जब वे अपनी ड्यूटी कर रहे थे। उस समय तूफ़ान आ गया था और तूफ़ान से बचने के लिए वो इधर उधर छिप रहे थे। वहीं पर एक टावर के नीचे जब उन्होंने छिपने की कोशिश की तो उनके ऊपर बिजली गिरी। और दूसरी बार उनके ऊपर बिजली गिरी थी 1970 में। इसी तरह से आगे और पांच बार उनके ऊपर बिजली गिर चुकी है, लेकिन उन्हें अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। सो आपको ये फैक्ट कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you for watching guys.